Hello everyone, welcome you all at Lucasstar Unlimited Study Zone So start करते हैं हम पने last chapter को Last chapter नो last topic को start करें, chapter नहीं Last topic में मैंने आपको एक बार कराया था time period of the satellite जिसमें मैंने आपको फिर से revise यहाँ पर करा रहा हूँ कि time period कैसे निकालते हैं, बहुत ही छोटी सी चीज है यह आपकी अर्थ है और एक fixed distance per orbit per small r distance पर एक यहाँ पर satellite चकर काट रही है तो इसकी total distance यहाँ पर कितनी होगी 2 pi r 2 pi r और आप जानते हैं कि time is equal to the distance upon speed तो वही concept लगाएंगे circumference equal to 2 pi r और orbital velocity कितनी हो गई v, ओके आप जानते हैं 2 pi r to 2 pi r है और यह हो जाएगा under root gm upon r root r उपर आजाएगा तो root r उपर आके कैसा हो जाएगा भाई सब देख लो 2 pi r तो ठीक है बिटा r को क्या मैं under root r का square लिख सकता हूँ इस वाले उपर वाले r को और एक root उपर से आगे नीचे r और नीचे कितना बच गया बिटा under root gm तो complete हो जाएगा कितना under root r q by gm clear है आप gm को क्या लिख सकते हैं gm को लिख सकते हैं small g r square तो gm को अपने replace कर दिया small g r का square clear है तो यह बन गए आपका time period क्या बन गए आपका time period आप देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर small r को लिख सकते हैं capital r plus h और यदी आपका satellite pass में हो तो आपको पता होगा कि r is equivalent to capital r तो आप यहाँ पर r को यदी capital r की equivalent रख देते हैं तो value कितनी आ जाएगी उसको भी solve करके देख लिए आप तो यदी r को आप capital r के equivalent रख देंगे तो t is equals to 2 pi okay capital small r का cube बन जागा सब कुछ क्योंकि 2 भी पता है pi भी पता है r भी पता है जी भी पता है तो solve करने पर आएगा बोलिए 84.6 that is 1.4 hour समझ में आ गया आपको मतलब यही कोई अर्थ के समीप rotation कर रहा है अर्थ के pass में rotation कर रहा है तो जो आपका जो बनेगा time period हो कितना होगा 84.6 याने की 1.4 hour I hope it is clear चलिए बच्चों अब अगली बात करते हैं total mechanical energy total mechanical energy equal to gravitational energy plus kinetic energy तो kinetic energy half mv square होती जिसको आपने solve करके निकाला था minus g mm upon 2r है ना बिटा याद रखना बहुत important derivation है यह minus g mm upon 2r इसको छोड़ दो यह angular momentum के time में है किसके time में है तो थोड़ी जी महनत करोगे ना तो आ जाएगा actually L की value mvr होती क्या होती L की value mvr तो वहाँ से आजाएगा half mv square को आप replace करना पड़ेगा और आप इसको बना लोगे ठीक ना दूसरा देखो potential energy equal to मैंने यह बताई थी याद है आपको minus gm upon 2R और याद भी आपको होगा कि जो total energy u के k होती है total energy e जो होती है this is equal to u का half u का half याद आ गया क्योंकि u कितनी थी gm upon r और उसका half कितना हो जागा gm upon 2R चलिए तो energy देखिए r distance के साथ energy अगर r distance के साथ आप देख रहे हैं कि अगर आप distance यहाँ पर देखिए बढ़ाते जा रहे हैं तो energy की value कम होती जारी kinetic energy क्या हो रही है कम होती जारी कहां से आएगा formula से आएगा भाई सब यह देखिए r की value अब बढ़ाएंगे तो kinetic energy की value क्या होगी कम होगी और अगर यहाँ r की value आप बढ़ाते जाएंगे तो potential energy की value क्या होती जाएगी बढ़ती जाएगी क्योंकि r बढ़ा होगा बो हाँ तो यह total क्या होता जाएगा चोटा होता जाएगा और negative जितना चोटा बढ़ा होता याद आया तो यह रेखिए r की value बढ़ाते जा रहे है और आपकी जो total energy क्या होती जा रही है बढ़ती जा रही है बढ़ रही कि नहीं बढ़ रही है यह रेखिए यहाँ पर थी बढ़ती जा रही है यह सौनो और जो total सॉरी मेरे को potential मोलना था मैं total बूल गया तो potential energy जो है वो क्या होती जा रही है बढ़ती जा रही है और total energy भी उसी हिसाब में क्या हो रही है बढ़ रही है क्यों क्योंकि total energy का फॉर्मूला क्या total energy equal to है ना कितनी है minus g mm upon 2R यह देख लो भाई साब minus g mm upon 2R है कि नहीं है तो भाई minus gm capital M में small है वापॉन कितना 2R clear ना तो यह actually यू थोड़ी सी बड़ी और total energy half होती है और potential थोड़ी सी बड़ी होती है मैंने पहली बताया था आपको कि जो total energy होती है वो यू का क्या होती है half होती है कम होती है यसा नो तो total energy का graph थोड़ा सा उपर रहेगा कम value में रहेगा ठीक ना बोलो clear है तो I hope it is clear हो गया अब मैंने binding energy बतायी थी कि binding energy क्या होती देखे यहाँ पर finally आप देखो total energy क्या है satellite की satellite की total energy कितनी है kinetic energy plus potential energy इसको आपने solve किया और वो आई minus g capital M small M upon 2R I की नहीं आई अगर आप इसको इतनी energy देदो गे तो यह छोड़ करके कहाँ चला जाएगा इसकी total energy कितनी हो जाएगी अगर आपने इसको इतनी energy देदी तो gm small M upon 2R यह देदी तो इसकी total energy कितनी हो गई 0 होई की नहीं होई होगी न तो मतलब यदि आपने इसकी energy देदी इतनी energy के एककोल इसको energy देदी तो यह और यह दोनों क्या होगा है cancel तो वो energy जिसको देने पर planet gravitational zone से बाहर चला जाए कहाँ चला जाए gravitational zone से उसको बोलते है binding energy क्या बोलते हैं उसको binding energy तो भाई यह लिखा हुआ binding energy total energy of the satellite in the orbit is negative which means that satellite is bounded to the central body planet with an attractive force मैंने बताए था negative energy मतलब addiction यानि की planet किसी ना किसी मोह में फसा हुआ है sorry satellite किसी ना किसी मोह में फसा हुआ है बोलो हाए न हाँ energy must be supplied to remove it from the orbit to the infinity energy कुछ ना कुछ supply करनी पड़ेगी जितने से बंधा हुआ उसका positive तो total energy क्या है उसकी minus gmm upon 2R यह देख लो है कि नहीं है इसी का positive दे दो तो gmm upon 2R जो energy होगी वो क्या क्या लाएगी binding energy बोलो clear हो गया अब change in velocity of the satellite हम पढ़ते है कि velocity में change कितना हो जागा change in the orbit of satellite orbit को velocity नहीं तो lower orbit में energy कम होती है और higher orbit में energy क्या होती है ज्याद़ा होती है सबसे ज़दा energy कहां होती है infinity पे कहां पे होती है infinity पे वो कित्ती होती है क्या होती है याद आया कुछ पोटेंशल और एनरजी इंफिनिटी पे क्या होते है सबसे जादा कुछ याद है कि नहीं याद है देखिए भाई यदि आपको भूल जाया है तो w is equal to minus g capital m small m upon total energy equals to कितना होता है 2r बो यह सौनो अब negative में negative में है total energy तो यार जादा जादा क्या हो सकती है 0 ही तो होगी ना 0 ही तो होगी क्योंकि negative तो छोटे ही होता है G0 से yes or no तो मतलब orbit के जितने अंदर आप हो आपके energy उतनी कम है और जितने बाहर हो आपके energy उतनी क्या है जादा है yes or no clear तो यदि आप इस orbit से ले करके यदि इस orbit तक move कर रहे हो तो आपको किया गया work equals to final energy minus initial yes or no? तो final energy कितनी हो जाएगी? minus gmm upon 2R2, initial energy कितनी हो जाएगी? बीच में minus लगा है system का और initial energy minus gmm upon 2R1, minus से minus क्या हो गया भई है? प्लस हो गया, हुआ की नहीं हुआ तो minus gmm upon 2 common ले लिया, देखो यह प्लस में चला गया, तो 1 upon R1 minus 1 upon R2, यह है work done क्या है यह? work done बुली clear हुआ की नहीं हुआ? अब आता अगला derivation, भाई साब, height of the satellite height of the satellite, satellite की height कितनी है? जमीन के ऊपर, तो यह satellite की height जो का derivation है न, यह आया है time period से उठाया अपनने, इसको यह देखो, आपने थोड़ो देर पहले time period का derivation किया थे, बुलो t is equal to 2 pi under root R cube upon gm, बुली ऐसा न, तो t is equal to 2 pi under root R cube upon gm से इस derivation को उठाऊंगा मैं, तो t is equal to 2 pi under root R cube upon gm, small r क्या होता है बेटा, r plus h whole cube upon कितना, gm को क्या लिख सकता हूँ, gr square, यह तो पता है न, आपको, क्योंकि small g equal to होता है कितना capital gm upon r का, square, तो gr square क्या हो जाएगा, gm हो जाएगा, अब देखिए, आपको क्या चाहिए, height चाहिए, क्योंकि r क्या होगा radius of the earth, radius of the earth, तो gm के कितने उपर वो क्या होगा, h kia तो होगा n, हमको, betta h nिकालना है, तो क्या करो, betta, दोन तरप का square ले लो, क्या करो, दोन तरप का, square जैसे या आपने दोन तरप का square ले लिए, तो यह इधर जो था, यह बन जाएगा t था, तो इस तरफ हो जाएगा square करोगे तो बोलो क्या हो जागा T का square और ये सारी party इधर कूच जाएगी तो T के square के साथ क्या जाएगा G R square क्या जाएगा तो ये देखो feel करो बोलो G R square T square बोलो हाँ और ये जो 2 pi ये नीचे चला जागा square करने के बाद तो 2 pi नीचे चला जागा तो कितना होगा बोलो 4 pi square यहां क्या बच गया r plus h का whole cube r plus h का अब यहां से cube हटाओगे तो इस पूरे के पूरे item के उपर के आएगा power 1 by 3 क्योंकि cube हटता है तो cube root आता है बोलो है न तो cube हट गया तो इस पूरे के उपर के आगया cube root 1 by 3 फिर h को निकालना है तो r को इधर कर दोगे तो r क्या हो जगा minus में हो जाएगा और यह आपके पास आगई height of the satellite क्या आगए height of the बच्चों इतना important derivation नहीं है बट आ जाए तो यार यदि यह आपसे बनता है तो यह निकालने में किस बात की दिर बहुत easy है ठीक ना आप इसको कर लिजेगा last derivation मगर यह आया हुआ exam में weightlessness क्या होता है weightlessness क्या होता है तो weight क्या होता है weight क्या होता है weight होता है reaction force weight क्या होता है अगर आप satellite के अंदर जाते हैं तो आपका reaction force 0 हो जाता है और आप satellite के अंदर तैरते हैं समझ गए ना यह जितने हमारे एस्टोनोट वगरे होते हैं यह सेटलाइट के अंदर जाते हैं वहाँ पर मतलब क्या बूलना चाहिए स्पेस स्टेशन है वह एक तरीके के सेटलाइट ही है है ना तो उनके अंदर उनका वेट कितना हो जाता है जीरो तो आएए देखते हैं उ इस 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 पूरे सेटलाइट पर मैं बैठा हूं क्योंकि सेटलाइट के अंदर मैं हूं तो मैं फोर्स equal to ma की relation बनाऊंगा तो देखिए इस satellite पर लगने वाला gravitational force due to the earth कितना होगा gmm upon r square होगा की नहीं होगा इस पर लगने वाला center की तरब जो force होगा वो होगा gmm upon r square ठीक है ना force gravitational force of earth gmm upon r square से इसको body m को earth खीचेगी खीचेगी की नहीं खीचेगी body m के खीचने के कारण ये satellite की surface पे एक क्या देगा reaction देगा क्या देगा reaction देगा उसका क्या है बोलो r कितना है r और इस सब गतिविधियों के बाद मैंने laws of motion बनाया तो laws of motion क्या कहता है net force equals to ma f net equal to कितना बोलो m into a चलिए f net तो बटा अंदर की और force लग रहा कितना बोलो gm upon r square minus कितना reaction force r बोलो हाँ उपर की तरफ equal to net force equal to mass into कितना acceleration बोलो हाँ है न तो भाईया जो net acceleration काम कर रहा है पूरे के पूरे system पे वो कितना है बोलो gm upon r square है की नहीं है है न gm upon r square जो net acceleration काम कर रहा है इस पूरे सिस्टम पे इस पूरी बोडी पे वो अर्थ का है नेट एक्सलेशन कैपिटल जी एम अपॉन आरे सुक्वार्थ ध्यान से देखिए ये क्वांटिटी और ये क्वांटिटी क्या हो गई cancel तो answer reaction force equal to कितना आ गया मतलब कोई reaction काम नहीं करेगा समझ में आ गया और reaction काम नहीं करेगा तो वेट कितना हो जाएगा zero clear हो गया does the surface does not exert any force on the body hence its apparent weight is zero such a state is called state of weightlessness इसलिए astronaut जो होते हैं उनको weightlessness feel होती है समझ में आ गया चलिए next question है अगला है geostationary satellite geostationary satellite अब देखिए अर्थ घूम रही है इस concept को समझे यह बड़ा मस्त concept है यह earth है अपनी यह अपनी earth है और इस position पे है इस position पे हैं इंडिया इस position पे क्या बैठा हुआ बैटा यह इंडिया बैठा हुआ clear अब अर्थ जो है बैटा यह घूम रही है continuously यह भी इंडिया यहाँ है एस्टोन आईए देखो सेटलाइट के अंदर बैठे हूँ ये सामने आ गया बुले सोनो और अपना जो सेटलाइट है बट अपने एक ऐसा सेटलाइट सेट किया है जो इसके ऊपर साथ में इसको प्रोजेक्ट करते रहे क्योंकि अपनको इंडिया का वेदर देखना क्या दे के साथ में इता सेटलाइट बिलकुल उसका बनाया हूए धिया सेटलाइट बिलकुल इसको बनाया हूए और इसके सामने गये नमई एससे इंडिया गोंशा है और यह सेटलाइट आर्थ घूमए है सेटलाइट गोम रह Health घूम रही हैै top 4 ङ ही मज़े समयगे कि नहीं इनका time period 24 hours होता है उनको हम क्या बोलते हैं geostationary satellite समझके ना clear हो गया तो ये satellite बिल्कुल नजर बनाए रखते हैं या एक particular position के उपर इनको बोलते है geostationary satellite ठीक है clear हो गया तो इनका time period कितना होता है 24 hour 24 hour तो 24 hour अपने पास है तो इस concept का यूज करके पन क्या निकाल लेंगे इनकी height कितनी निकालेंगे इनकी height तो देखे the satellite which appears stationary related to the earth अब भाईया अब ये बताओ यहाँ पर earth में कोई बंदा है तो इसके सामने ये रूका हुआ कि चल रहा है भाई तुम भी घूम रहा हूँ मैं भी घूम रहा हूँ बुलो हाँ तो सामने के आप दूसरे के रुके हुए है ना इसलिए इसका नाम है Gio stationary Gio stationary Gio मतलब earth है है ना और stationary मतलब earth के लिए रूका हुआ क्योंकि भाईया वो भी घूम रहा है साथ में earth भी घूम रही बुलो हाँ है ना सामने सामने तो यहां से कोई बंदा gain फेक के मालेगा तो हाथ में catch लेगा की नहीं लेगा एक concept है है ना मतलब gain तु जाएगी नहीं फिर भी ऐसे समझने के लिए दोनों एक साथ है ना तो इनकी relative velocity क्या हो गई 0 तो दोने एक दूसरे के relative में rest हो गए तो the satellite which appears stationary related to the earth is called geostationary satellite its time period around the earth should be same that of the earth equals to 24 आवर तो time period तो अपने पढ़ रखा बिच्चो t equal to 2 pi under root r q upon gm बोलो पढ़ा की नहीं पढ़ा r की जगे r plus h का whole q upon gm बोलो clear हो गया बिटा इसका पूरे का square कर दो क्या कर दो पूरे का square कर दो पूरे का square करने के बाद सब कुछ खोल खाल डालो solve कर दो 2 पता है pi पता है square कर दोगे तो यह क्या होगा root हट जाएगा क्या हो जागा root हट जाएगा radius की value रख दो मजमें जी, clear हो गया ना, तो मतलब अर्थिके सर्फेस से जो जियो स्टेशनरी सेटलाइट होता है, वो कित्ते हजार, तित्ते थाउजंड किलोमेटर की दूरी पे होता है, 36,000 किलोमेटर की दूरी पे होता है, बोलो clear हो गया, एन और्बिटल स्पीड अफ दा विलास्टी, तो इसकी जब आपने रेडियस निकाल ली है, आपका इसका H आ चुका है, तो और्बिटल विलास्टी का फॉर्मुला जो आपने निकाला था, उपर, यह देखिए, और्बिटल विलास्टी में आपको दिखाता हूँ, यह है, और्बिटल विलास्टी, वी कल्डू कैपिटल जी एम अपन स्मॉल र, तो स्मॉल र की वैल्यू यहाँ पर आप रख देंगे, और्बिटल विलास्टी वाले फॉर्मुले में तो आंसर कितना आगे, 3.1 किलो मेटर पर सेकेंड, समझ गए? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हाँ, तो नॉर्मल सेटलाइट से भी भही असलो चलता है, नॉर्मल सेटलाइट कल आपने देखा था, है ना, आठ किलो मेटर पर कुतना आ रहा था, देखा था ना आपने, हाँ, तो यह भही आपकी जो स्पीड है, और्बिटल विलॉस्टी 3.1 किलो मेटर पर सेकेंड है, तो यहाँ पर यह चैप्टर आपका तोटली खतम हो चुका है, अब कुछ भी नहीं बता है, बचाए हमने 59 स्लेट से इसकी कंप्लेट कर ली है, ठीक है? तो ग्रेविटेशन यहाँ पर फिनिश होता है, थैंकि सो मच,